केंदर में मोधि सरकार के आठ वर्ष का कारेकाल पुरा होने पर हिमांचल की राजधानी शिम्ला में 31 माई को रास्ट्य कारेकरम आयोजन किया जा रहा है अब ऐसे में क्या PM नरिंदर मोधी धरमशाला आएंगे इस पर भी चर्चा हो रही है हलांकि मुख्य सचीवों से PM नरिंदर मोधी की कौनफरेंट धरमशाला में परस्तावित है जिसके चलते सोंबार को परदेश सरकार के मुख्य सचीव नीती आयोग के CEO धरमशाला में वर्ष्थाओं का जाजा लेने पहुंचे थे लेकिन धरमशाला में कौनफरेंस हो सकती है जानकारी के अनुसार यहां कारिकरम 16-18 जून तक परस्तावित है हलांकि इसके लिए अन्यस्थानों पर भी वर्ष्थाएं जानची जा रही है लेकिन जिस तरह से अधिकारियों ने धरमशाला का दौरा किया है उससे एक उमीद की किरन जगी है कि PM नरेंदर मोधी धरमश प्रस्तावित किया गया है प्रस्तावित शेडियूल के तहर कॉंफ्रेंस का योजन 16-18 जून तक होना है जिसके चलते चीफ सेकेर्टरी और नीदी आयोग के सी ओ धरमशाला व्यवस्थाएं देखने आये थे कि यहां हो सकती है या नहीं दोनों अधिकारियों ने देखें अभी जो प्रस्तावित है 16, 17, 18 जून को यह दोरा प्रस्तावित है और इसमें जितने भी हमारी स्टेट्स हैं पूरे गंटरी के अंदर उनकी जो चीफ सेकेर्टरी हैं उनके साथ एक रिव्यू बैठक माने जो परदान मंत्री मौद है उनकी यहां पर होनी प्रस सुबगसर वो भी उन्होंने दोरा अभी दो दिन पहले यहां का धरमशाला का किया था और इसके अंदर जितने भी प्रस्तावित वेन्यूस हैं जहां पर यह मीटिंग को होल्ड किया जा सकता है जिसमें पुलिस ग्राउंड जिसमें एच्पी सीए स्टेडियम और जिसमें फिर हमें दो से तीन दिन के अंदर हमें यह सूचना मिलेगी कि क्या यह जो प्रसावित मीटिंग है यहां पर फाइनलाइज हुई है कि चैनल के लिए धरमशाला से ब्यूरो रिपोर्ट